पे आप देख सकते हो कि मेरे पास एक ब्लूटूथ earphone का सर्किट है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये हो रही है कि जब इसको हम चार्ज लगा रहे हैं तो यहाँ पे हमारी रेड रंग की लाइट जलनी चाहिए, जबकि इसके अंदर नीले रंग की लाइट जल रही है और ये ऑन भी दोस्तों, technical jugaad hindi चैनल की एक नई video में आपका एक बार फिर से स्वागत है।
नमस्कार नहीं हो रहा।
मेरा नाम है राज और आज की video के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास एक नेक बैंड आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए। इस नेक बैंड के अंदर प्रॉब्लम ये है कि जब इसको हम चार्ज लगाते हैं तो हमारी नीली रंग की लाइट तो जलती है, बट ये ऑन नहीं होता। ये एक बार मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसको मैं जैसे चार्ज लगा रहा हूँ, यहाँ पे ये इसकी चार्जिंग पिन है, तो यहाँ पे जैसे हम इसको चार्ज लगाते हैं तो चार्ज लगाने पे ये हमारी लाइट तो जलती है बट ये ऑन नहीं हो रहा है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम अगर आपके किसी भी headphone के अंदर हो, earphone के अंदर हो या फिर नेक बैंड के अंदर हो, तो किस तरीके से हमें स्टेप बाय स्टेप उस प्रॉब्लम को चेक करना है, किस तरीके से रिपेयर करना है, सब कुछ आज की video के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से बताने वाला हूं। तो video को भाई आप शुरू से एंड तक देखें और video को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये video पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करें, अदरवाइज video को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए video कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ना हमें इसके सर्किट को खोल के देखना पड़ेगा इसके लिए कि भाई क्या प्रॉब्लम आ गई है। अब इस सर्किट को खोलने के लिए देखिए, इस नेक बैंड के अंदर आप देखो यहाँ पे भी एक बॉक्स बना हुआ है हमारा, और यहाँ पे भी एक बॉक्स बना है, और इसके अंदर भी हमारा एक छोटा सा ये बॉक्स है जिसके अंदर हमारे सारा on off button, charging pin वगैरह लगी हुई है। तो हम क्या करेंगे, एक एक करके सारी चीज़ों को खोलेंगे और देखेंगे अंदर का राज भाई किसके अंदर क्या है, और साथ ही देखेंगे कि ये जो प्रॉब्लम बन रही है वो हमारी किस वजह से बन रही है। सबसे पहले हम अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस मेन सर्किट को खोलेंगे जहाँ पे हमारी ऑन ऑफ बटन और ये चार्जिंग पिन वगैरह लगी हुई है, तो इसको हमें खोलना पड़ेगा। अब इसको खोलने के लिए देखिए, आपको हर कोई भी चीज़ आप खोलते हो तो भाई मैं हर बार आपको हर video में बताता हूँ कि आपको बिल्कुल प्यार से और अच्छे तरीके से खोलना है ताकि आप अपना काम करके उसे दोबारा से उसी तरीके से पैक कर पाओ। कुछ लोग क्या करते हैं भैया, खोल खाल तो दिया फटाफट जल्दी में उल्टा सीधा करके कुछ भी, लेकिन फिर बाद में जब उसे पैक करने की बारी आती है तो फिर वो फेविक्विक लगाते फिरते हैं। तो ऐसा नहीं करना यार, आप जो भी काम करो तरीके से करो, सफाई से करो, ताकि आपको कस्टमर पैसे वगैरह दे सके, हाँ उसे भी लगे कि हाँ कुछ काम हुआ है। आप ऐसे उल्टे सीधे तरीके यूज करोगे तो मान लो आपका खुद का ही सामान है और आप ऐसे उल्टे सीधे तरीके से लगाओगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो जो भी काम करो तरीके से करो, मेरा कहने का मतलब ये है। तो आप देखिए, इस सर्किट को खोलने के लिए हमें क्या करना है, इस तरीके का आपको ओपनर की ज़रूरत पड़ेगी और ओपनर की मदद से आपको क्या करना है, इसको कॉर्नर पे ऐसे स्पेस बनाना है। इस तरीके से स्पेस बनाओगे और इसको हल्का सा आप उठाओगे, देखिए इस तरीके से आपको उठाना है और ये चीज़ें बड़े आराम से खुल भी जाती है, बस आपको तरीका पता होना चाहिए। ये देखिए बड़े आराम से खुल गया, कुछ भी नहीं लगा इसके अंदर। इसको रखते हैं साइड में। अब हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे चिपक गया है, इसको भी हम ऊपर की तरफ उठा लेते हैं और इस सर्किट को हम ऊपर की तरफ उठाएंगे। ये देखिए कुछ भी नहीं लगा इसके अंदर, आपने देखा बड़े आराम से ये खुल गया। अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, यहाँ पे सबसे पहले जो आपकी नज़र होनी चाहिए वो हमारी होनी चाहिए इन वायर के ऊपर, कि कोई वायर क्या हमारी कहीं से निकल तो नहीं गई है। जैसे कि यहाँ पे वायर लगी हुई है तो ये मुझे सही दिखाई दे रही है, और यहाँ पे ये देख लो चार पांच वायर लगी हुई हैं, सॉरी चार वायर हैं, तो ये भी चारों वायर हमारी सही से लगी हुई हैं। तो ये चीज़ें सबसे पहले आपको गौर करना है और सर्किट के अंदर आपको देख लेना कुछ जला उला कुछ तो नहीं दिखाई दे रहा। तो एक बार हम क्या करेंगे ना, पहले इसको पूरा यहाँ तक खोल लेंगे, इसके बॉक्स को भी देख लेंगे, उसके बाद फिर हम लाइन को ट्रेस करते चलेंगे। तो एक बार हम इसको भी अब खोल लेते हैं। तो इसको खोलने के लिए भी क्या है भाई, वही तरीका है, ऐसे ओपनर लेना है और ओपनर को ऐसे इसके अंदर ऐसे फंसाना है। ये देखिए फंसा दिया, आगे करते जाओ ओपनर को इस तरीके से। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने इसको खोला तो यहाँ पे एक लंबी सी हमारी बैटरी लगी हुई है। यार बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि इसके अंदर इतनी लंबी बैटरी लगी है तो बैकअप तो ज़रूरी होगा इसका। उसके बाद इस वाले को भी खोल लेते हैं, इसके अंदर भी शायद बैटरी मिलेगी क्योंकि ये सेम साइज़ की है, देख लेते हैं वैसे। इसको भी हम इसी तरीके से खोलेंगे। तो यहाँ पे भी फ्रेंड इसके अंदर बैटरी ही लगी हुई है। आप देख सकते हो कि ये जो नेक बैंड है इसके अंदर डबल बैटरी लगी हुई है। इसका मतलब इसका जो बैकअप होगा तो भाई अगर बैटरी अच्छी होगी जिस हिसाब से दे रखा है इसके अंदर, तो 20-25 घंटे तो आराम से ये चलता ही होगा मेरे हिसाब से, बाकी मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने इसका पूरा खोल लिया सिस्टम, यहाँ पे सर्किट भी खोल लिया, यहाँ पे ये बैटरी वाला भी सिस्टम खोल लिया है। अब देखिए इसको हम देखेंगे इस तरीके से। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें देखना है। यहाँ से ये जो वायर गई है नीचे वाले से तो कोई मतलब नहीं है, नीचे वाले में कस्टमर ने बोला भी है कि आवाज़ वगैरह बिल्कुल प्रॉपर आ रही थी जब तक चल रहा था मान लो, तो नीचे का तो सारा सिस्टम ओके लग रहा है। अब हमें ऊपर से देखते चलना है। तो यहाँ से जब हम इसको देख रहे हैं तो यहाँ पे वायर हमारी बिल्कुल ओके है। थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखा दूँ, यहाँ पे वायर तो हमारी बिल्कुल सही दिखाई दे रही है। इसको हम आगे करते हैं ना तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें फॉल्ट दिखाई देता है। अब वो फॉल्ट क्या है कि अगर इसको आप ध्यान से देखोगे तो बैक साइड से आपको यहाँ पे वायर हमें कुछ कटी हुई दिखाई दे रही है और ऐसे वायर हमें बाहर दिखाई दे रही है, ये देख सकते हो आप। और ये जनरली सभी के साथ हो जाता है अगर आप earphone या headphone वगैरह इसे लंबे टाइम तक यूज करते हो तो यहाँ से या फिर कॉर्नर से या बीच में से कहीं से ये वायर ऐसे बनी जाती है और फिर कुछ दिन बाद ये दिक्कत देने लगती है। कई बार हम देखते हैं कि वायर को थोड़ा सा हिलाने पे आवाज़ सुनाई देने लगती है या, या फिर वापस चली जाती है। तो ये जो सारी बीमारियां होती है ना वो वायर की वजह से होती है। तो यहाँ पे अब मुझे डाउट हो रहा है इस वायर वाले पॉइंट की वजह से। अब इसके अंदर देखिए आपको क्या देखना है, यहाँ पे ना अब हमें मल्टीमीटर से ये जो चार वायर जा रही हैं इन चारों वायर को देखना है कि यहाँ से चारों तक की कंटिन्यूटी है कि नहीं है, तभी हमें पता चलेगा कि कौन सी वायर ख़राब है, क्योंकि देखने में तो ऐसे पता नहीं चल रहा कौन सी वायर है। ठीक है, एक आधी वायर हमें दिखाई दे रही है जो कि कटी हुई है, बाकी तो पता नहीं चल रहा। तो इस चीज़ को क्लियर करने के लिए हमें मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत जल्दी मैं मल्टीमीटर की वीडियो बनाने वाला हूँ, जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप मल्टीमीटर को यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे है अब हमारे पास ये वाला हमारा मल्टीमीटर, और मल्टीमीटर को हम रखेंगे बजर मोड पे। जब भी आप कोई वायर वगैरह चेक करते हो तो मल्टीमीटर को आपको बजर मोड पे ही सेट करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे सेट कर दिया है बजर मोड पे। अब हम इसको एक एक वायर को चेक करेंगे। देखिए इसी तरीके से आपको काम करना होता है, कुछ भी नहीं होता, बस आपको तरीका पता है तो भैया सब कुछ पता है, अगर तरीका नहीं पता तो फिर कुछ भी नहीं पता, कहने का मतलब। अब पहले हम मल्टीमीटर को चेक कर लें कि ये बीप आ रही है कि नहीं आ रही यार। तो देखिए इसके अंदर बीप नहीं आ रही, इसका मतलब ये नहीं है कि अब कंफ्यूज हो जाओ यार मेरा मल्टीमीटर काम नहीं कर रहा। इसकी जो बैटरी है ना वो ख़राब हो गई। तो हम क्या करेंगे, इसकी बैटरी को रिप्लेस कर लें यार, बैटरी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है मेरी। और ख़त्म होने के कारण ये है कि मैं इसको चला के भूल जाता हूँ, यानी बंद करना भूल जाता हूँ, इस वजह से दो चार दिन से ज़्यादा मेरी बैटरी नहीं चलती। फ़िलहाल इस बैटरी को हम रिप्लेस कर लेते हैं इस तरीके से। देखिए इस नोट की बैटरी इसके अंदर यूज होती है। तो ये रही हमारी नई बैटरी, इसके पन्नी को मैं उतार लेता हूँ फटाफट। ये भी टाइम पे ही बैटरी भी ख़त्म होनी होती है यार, एक तो वैसे ही गर्मी बहुत है। आपके एरिया में गर्मी कैसी है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। यहाँ तो यार बुरा हाल है काफ़ी दिन से। तो इस बैटरी को देखिए लगाने का तरीका क्या है कि ये जो यहाँ पे आपको छोटा पॉइंट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बड़ा है, और ये बड़ा पॉइंट है यहाँ पे छोटा, तो इस तरीके से आपको लगा देना है और ये लग जाएगा बड़े आराम से। और इसको मैं दोबारा से ऐसे फिट कर रहा हूँ, ये देखिए। दूसरे तीसरे दिन मेरे को बैटरी रिप्लेस करनी ही पड़ती है, क्या करें यार। तो ये देखिए मैंने इसको फिट कर लिया है और इसको बॉडी में फिट कर दिया है। अब देख लेते हैं एक बार, तो ये सही चल रहा है ये इस तरीके से। तो यहाँ पे ये अब बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है, आप सुन भी सकते हो इसकी आवाज़। अब देखिए हमें क्या करना है, अब यहाँ पे इस वायर को चेक करना है कि कौन सी वायर हमारी ख़राब हुई है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे कि इसके अंदर ना अलग-अलग कलर की वायर है, जैसे रेड है, ग्रीन है, ये हमारी कॉपर कलर की है, ब्लू कलर की है। तो ऐसे ही आपको लेना है। सबसे पहले आपको देख लेना कि कौन से कलर की वायर पे आप इसको टच करोगे। तो ये जो हमारी पहली वायर है यहाँ पे कॉपर वाली है, तो इसको मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, और ये यहाँ पे कॉपर वायर यहाँ पे लगी है तो इसको मैं यहाँ पे टच कर रहा हूँ। तो यहाँ पे वायर को आपस में टच करने पे हमें बीप मिलनी चाहिए, जो कि हमें बीप नहीं मिल रही है। इसका मतलब ये जो वायर है हमारी ख़राब हो चुकी है इसकी लाइन। अब इसी तरीके से ये जो रेड वाली वायर है इसको हम रेड वाले पॉइंट पे टच करते हैं, तो यहाँ पे रेड वाले पे भी हमें बीप मिलनी चाहिए, जो कि अब नहीं मिल रही है। उसके बाद देखते हैं कौन सी कलर है, ये हमारी ग्रीन कलर की वायर है, और ग्रीन वाली हमारी यहाँ पे लगी हुई है, तो इसको मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे भी हमें कोई बीप वगैरह नहीं मिल रही है। उसके बाद एक वायर और बचती है ब्लू कलर की, उसको मैं देखता हूँ। तो यहाँ पे मैं टच कर रहा हूँ तो यहाँ पे भी हमें कोई बीप वगैरह नहीं मिल रही है। तो इस तरीके से फ्रेंड हमने मल्टीमीटर से इसको चेक कर लिया कि जो वायर है हमारी वो ख़राब हो चुकी है, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक के बीच में जो कंटिन्यूटी हमें मिलनी चाहिए मल्टीमीटर से चेक करने के बाद वो हमें नहीं मिल रही है और फॉल्ट हमारा यहीं से है। अब इस चीज़ के लिए देखिए, अब इसके अंदर इसी वजह से फॉल्ट बन रहा है। अब फॉल्ट क्यों बन रहा है, तो देखिए हमारे इस सेक्शन में बैटरी लगी है और यहाँ पे बैटरी लगी है। अब इससे प्रॉब्लम क्या बन रही है कि यहाँ से जो बैटरी की सप्लाई है हमारे इस सर्किट को वापस रिटर्न नहीं मिल पा रही है, क्योंकि भाई जब वायर हमारी यहाँ से ब्रेक होगी तो बैटरी वाली वायर यहाँ से गई हुई है, इस सर्किट में लगी हुई है, तो यहाँ पे इसको बैटरी की सप्लाई नहीं मिलेगी और बैटरी की सप्लाई नहीं मिलेगी तो ये सर्किट हमारा काम नहीं करेगा। और दूसरा ये भी है कि यहाँ से ना एक वायर हमारी इस वाली earphone के लिए गई हुई है, ठीक है, इसके लिए यहाँ पे गई हुई है, तो इसके अंदर भी आपको आवाज़ नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ से इसकी भी वायर हमारी कट गई है। इसमें तो आवाज़ आएगी आपकी क्योंकि ये इसके साथ नीचे जुड़ा हुआ है, तो इसके अंदर तो कोई पंगा है नहीं, लेकिन आवाज़ कब आएगी, जब हमें बैटरी की सप्लाई मिलेगी। तो यहाँ पे अब कुल मिला के हमें क्या करना है, इन वायर को रिप्लेस करना है। अब इस वायर को कैसे रिप्लेस करें भाई, इतनी पतली वायर कहाँ से लेके आएँ, क्योंकि अगर आप मार्केट जाओगे तो ऐसी वायर तो आपको मिलेगी नहीं। तो इसका एक जुगाड़ है, और जुगाड़ क्या है कि आपको earphone की वायर को यहाँ पे यूज करना है। अब earphone की वायर आप ब्लैक कलर की ले सकते हो, वाइट कलर की ले सकते हो, बाकी तो ब्लैक कलर की वाली ज़्यादा बेस्ट रहेगी क्योंकि इसके साथ वो मैच खाएगी। तो अब देखिए किस तरीके से हमें उस काम को करना है। तो देखिए ध्यान से देखिए इस चीज़ को, ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो कि हमें ध्यान रखनी चाहिए। तो ये देखिए मेरे पास ये पुरानी earphone है और इसके पीछे वाली पिन से वायर हमारी कट गई थी, तो यहाँ पे हम इसी वायर का यूज करने वाले हैं। अब देखिए किस तरीके से करना है, आपको क्या ध्यान रखना है कि आपको हमेशा पीछे वाली ही वायर यूज करनी है, ना कि ये जो हमारी यहाँ पे लगी होती है स्पीकर के पास में, ये वायर आपको यूज नहीं करनी, आपको पीछे वाली वायर यूज करनी है। तो यहाँ पे हम इसको यूज करेंगे क्योंकि यहाँ पे आपको चार वायर मिलेगी। अगर आप ये वाली वायर यूज करोगे तो यहाँ पे सिर्फ आपको दो वायर मिलेगी, यहाँ पे आपको दो वायर मिलेगी, इसके अंदर आपको चार वायर मिलेगी और हमें ज़रूरत है चार वायर की। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे पहले हम क्या करते हैं, वायर को ना ऐसे नाप लेते हैं कि कितनी वायर हमें लगभग ज़रूरत है इसकी, यहाँ से लेके ठीक इसको यहाँ तक, तो लगभग हमें इतनी वायर की ज़रूरत है और इसी हिसाब से हमें इसको कट करना है। ये देखिए मैं यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर लेता हूँ, ये मैंने कट कर लिया। अब इसको आपको बिल्कुल प्यार से छीलना है और इसके अंदर आप ध्यान से देखोगे तो आपको वायर दिखाई देगा। निकालना है ये देखिए, थोड़ा सा जूम करके मैं दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हो कि इसके अंदर भी सेम कलर की वायर है, ग्रीन, कॉपर और ये ब्लू कलर की जो वायर हमारी इसके अंदर लगी हुई है। और ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे हो गया इस तरीके से, और इसी तरीके से हमें इस साइड भी छील लेना है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, क्योंकि इस वायर को हमें इतना लगाना है तो हमें इतनी वायर को छीलना पड़ेगा। देखिए इतनी वायर को हम छीलेंगे तभी ये चीज़ें यहाँ पे लग पाएगी। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इस वायर को छील लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने दोनों साइड से वायर को छील लिया है। अब आपको क्या करना है ना, ये जो वायर होती है इसके ऊपर ना पॉलिश चढ़ी होती है, तो आपको माचिस की मदद से या फिर आयरन की मदद से जैसे भी आपको करना है, इसकी पॉलिश को साफ करना है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप लाइटर की मदद से इसकी एक एक वायर को साफ कर सकते हो। ये देखिए इस तरीके से साफ कर लेना है आपको। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार सभी वायर के पॉलिश को मैं साफ कर लेता हूँ अच्छे से, और उसके बाद फिर आपको दिखाता हूँ। इस तरीके से आपको साफ कर लेना है। पॉलिश को साफ करने के बाद आपको क्या करना है, इसमें ना हल्की हल्की पेस्ट लगानी है। इस तरीके से आप पेस्ट लगा दो अच्छे से वायर के अंदर। और पेस्ट लगाने के बाद आपको यहाँ पे सोल्डर वायर की लेयर को चढ़ा लेना है। पहले से ये काम आपको करना पड़ेगा। तो सोल्डर आयरन से आपको इसके ऊपर लेयर चढ़ा लेनी है। तो मैं एक बार इसके ऊपर लेयर चढ़ा लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से आपको पहले यहाँ पे सोल्डर लेयर चढ़ा लेनी है वायर पे, ताकि हमें सोल्डरिंग करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो हमने दोनों साइड इसी तरीके से कर लिया है। अब देखिए हमें यहाँ पे इस वायर को निकालना है। और वायर को निकालते समय आपको यहाँ पे इसके पॉइंट को भी देखना आना चाहिए कि कौन सी वायर हमारी किस चीज़ की लगी हुई है। तो यहाँ पे मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है। ये देखिए कि यहाँ पे आप देखिए ये जो पहले नंबर की वायर है हमारी, ये हमारी कॉपर कलर की वायर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बी माइनस लिखा हुआ है, बी के आगे माइनस का सिंबल बना है, तो ये हमारा बी माइनस का यानी बैटरी माइनस की वायर लगेगी यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए ये जो रेड वाली वायर है ये हमारी बी प्लस की है। देखिए बी सही से दिखाई नहीं दे रहा, बट ये बी है और ये आगे प्लस लगा हुआ है, तो ये बी प्लस का हो गया। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, बैटरी वाली वायर के अंदर आपको वायर उसी हिसाब से लगाने, आप गलती से उल्टा सीधा मत लगा देना। तो उस हिसाब से आपको वायर को जोड़ते समय ध्यान रखना है। बाकी ये वाली जो वायर है आर प्लस और आर माइनस, यानी ये ब्लू वाली वायर है आर प्लस की है और ग्रीन वाली आर माइनस की। तो आप इसको उल्टा सीधा लगा सकते हो, आर वाली प्लस की माइनस में, माइनस की प्लस में लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बैटरी वाले को आपको सही से लगाना पड़ेगा। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ से वायर को पहले निकाल लेते हैं और एक एक वायर को उस हिसाब से हम जोड़ते चलेंगे। तो यहाँ पे इस साइड में हमने छोटे वायर को निकाल रखा है, तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, उसी हिसाब से वायर को जोड़ लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ फ्रेंड, इन वायर को पहले जोड़ लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ।
तो ये देखिए मैंने इस तरीके से यहाँ पे ये जो अलग से हमने वायर का टुकड़ा लिया था, यहाँ पे मैंने इस तरीके से जोड़ दिया है। और आपको भी ये काम ना बिल्कुल सफाई से करना है, आपको ध्यान ये रखना है कि कोई वायर हमारे दूसरे पॉइंट से टच ना हो। और ये बिल्कुल बारीक सोल्डरिंग होती है तो आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल ध्यान से करनी है। तो यहाँ पे ये मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा यहाँ पे एक्स्ट्रा वायर है इसको हमें निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ें अब हमारे काम की नहीं है, तो इसको हमें कट करके ही निकालना पड़ेगा, ये ऐसे नहीं निकलेगी। तो इसको हम ऐसे कट कर देंगे और इसको देखते हैं इस तरीके से निकल जाए तो। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए और ये चीज़ें मैं आपको वीडियो के अंदर बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ से मैंने इसको निकाल लिया है। अब ये जो वायर है हमारी कहाँ पे गई है, इसको हमें इसके अंदर से डालना है। देखिए इस तरीके से हम डालेंगे और यहाँ पे इसको हम ऐसे लगा के, और यहाँ पे हमें हल्की सी फेविक्विक डालनी पड़ेगी, वो हम डाल लेंगे बाद में। तो यहाँ पे अब हमें इस वायर को उसी हिसाब से जोड़ना है। याद फिर से वही चीज़ रखनी है कि जो वायर हमारी बैटरी वाली हमारी उल्टी सीधी नहीं होनी चाहिए। ये जो दूसरी वायर थी हमारी आर प्लस आर माइनस वाली, वो आप उल्टी सीधी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बैटरी वाली बैटरी की जगह पे ही होनी चाहिए। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो हम क्या करते हैं, इसको भी यहाँ से फटाफट वायर को निकाल देते हैं और इसकी जगह पे उसी हिसाब से हमें वायर को जोड़ लेना है। बस इसके अंदर मेन तो ये पॉइंट का ही खेल होता है। और ये देखिए मैंने इसको निकाल दिया है, ये जो हमारी ख़राब वायर है, और यहाँ पे हमें अब उसी हिसाब से वायर को जोड़ देना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था जो कॉपर वाली वायर है हमारी वो माइनस में लगेगी। तो यहाँ पे ये जो वायर आपको दिखाई दे रही है इस तरीके से आप पहचान भी सकते हो। चलिए बता दूँ थोड़ा सा मैं आपको। ये जो आपको ब्लैक और रेड वायर वायर दिखाई दे रही है, ये हमारी बैटरी की है, तो ब्लैक वाली हमारी माइनस की है। तो इसके अंदर मैंने आपको क्या बताया था अभी कि जो हमारी ये कॉपर कलर वाली वायर है, ये हमारी बैटरी की माइनस वाली वायर है, तो इसको हम यहाँ पे माइनस में जोड़ेंगे। और जो रेड वाली है उसका तो आपको पता ही है रेड में लगेगी, तो उस हिसाब से आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हमें ये माइनस की है, तो इसको माइनस में इस तरीके से हम सोल्ड कर देंगे। और बिल्कुल ध्यान से आपको सफाई से काम करना है। तो ये हमारी लग गई है। एक बार सारे वायर को जोड़ लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से यहाँ पे चारों वायर को जोड़ लिया है और आप देख भी सकते हो बिल्कुल सफाई के साथ आपको ऐसे ही जोड़ना है, कोई वायर किसी दूसरे वायर के साथ टच नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ आपको खास करके ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे अब हमने क्या कर लिया, इसके सारे वायर के कनेक्शन को दोबारा से कर लिया है, इसके बीच के वायर के कनेक्शन को। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ना आपको हल्की सी फेविक्विक लगानी पड़ेगी ताकि ये वायर हमारे बाहर की तरफ ना आए। तो मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पे हल्की सी फेविक्विक लगा के इसको पहले फिक्स कर देता हूँ, फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने फेविक्विक मार दी है और हल्का सा आपको होल और भी दिखाई दे रहा है इसके अंदर। तो आप क्या कर सकते हो, इस होल को भरने के लिए यहाँ से इस रबड़ को कट करके इसके अंदर फिट कर सकते हो। तो फेविक्विक डालने के बाद आपको ये भी करके देख लेना है इस तरीके से ना, आपको खुद भी थोड़ा बहुत दिमाग लगाना पड़ता है अपने हिसाब से। तो यहाँ पे ये होल आपको दिखाई दे रहा है, इसको हम इसके अंदर फिट कर देते हैं ताकि ये बिल्कुल अच्छे से हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल अच्छे तरीके से ये चीज़ भी लग चुकी है। तो अब यहाँ पे हमने वायर को अच्छे से लगा लिया है, इसको हम कर देते हैं दोबारा से पैक। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे लगा देते हैं इस तरीके से, ये यहाँ पे लग चुकी है और इसको हम कर देते हैं पैक, क्योंकि इसके अंदर कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, वायर वगैरह हमारी सारी ओके है। इसी तरीके से आपको ना वायर को देख लेना है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होती है। तो इसको भी हम लगा देते हैं, पैक कर देते हैं। ये मैंने कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमारा सर्किट है, यहाँ पे वायर आई हुई है। ये देखिए इस बीच वाले बटन को मैं प्रेस कर रहा हूँ और ये देखिए मैंने जैसे इसे प्रेस करा तो ये हमारा ब्लूटूथ अब स्टार्ट हो गया है। जबकि पहले क्या हो रहा था कि इसको चार पाँच घंटे या पूरा दिन भी आप चार्ज कर लो तो ये हमारा ऑन नहीं हो रहा था। ऑन क्यों नहीं होगा भाई, जब इसके साथ बैटरी की वायर ही नहीं जुड़ी हुई तो फिर ऑन कहाँ से होगा? क्योंकि जब हम इसको चार्ज लगाते हैं तो हमारी बैटरी चार्ज होती है और बैटरी जब चार्ज होती है, जब उसको हम ऑन करते हैं तभी ये हमारा सर्किट काम करता है। तो इस तरीके से ये जो हमारी प्रॉब्लम है ये पूरी फिक्स हो चुकी है और इसके अंदर अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपने देखा कि इसके अंदर सिर्फ ये इतना सा वायर का टुकड़ा ख़राब हो गया था और उस टुकड़े को भी आपको किस तरीके से लगाना है मैंने आपको इस video के अंदर अच्छे से बता दिया है। अब आपको कुछ भी नहीं करना, इसको इसके अंदर फिट कर देना है। तो चलिए इसको भी मैं फिट कर देता हूँ फटाफट और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। इसको मैं एक बार बंद कर लेता हूँ और यहाँ पे ये जो हमारा चार्जिंग सिस्टम लगा हुआ है ये हमारा इस साइड में रहेगा। इसको इस हिसाब से आपको फिट कर देना है। ये देखिए यहाँ पे रहेगी और ये वायर थोड़ी सी अंदर की तरफ रहेगी और यहाँ पे हमें फिर से फेविक्विक हल्की सी मारनी पड़ेगी, वो हम लगा लेंगे। और इसके बाद ये है हमारा लाइट, हमारी इस साइड में देखिए यहाँ पे होल है और इस साइड में हमारी लाइट लगी हुई है। तो उसी हिसाब से आपको एक एक चीज़ देख के लगानी है और इसको हम यहाँ पे फिट कर लेते हैं। ये मैंने यहाँ पे फिट कर लिया। इसकी रबड़ पता नहीं कहाँ चली गई यार, ये यहाँ पे रबड़ लगी हुई थी। फिलहाल चलो कोई बात नहीं, इसको हम बाद में लगा लेंगे। तो इस तरीके से ये फिट हो गया है और यहाँ पे हल्की सी आपको फेविक्विक डाल लेनी है ताकि ये यहाँ से निकले ना। तो इस तरीके से कुल मिला के ये आपका दोबारा से रेडी हो गया है और आपको पता भी नहीं चलेगा कि यार इसके अंदर हमने कुछ चेंज कर रखा है। बस ये जो वायर का थोड़ा सा डिजाइन आपको अलग दिखाई दे रहा है, बट बुरा नहीं लग रहा और आप इसे अच्छे तरीके से दोबारा से यूज कर सकते हो। अब इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और चार्जिंग वगैरह ये दोबारा से उसी तरीके से ये हो रहा है। हमारी रेड रंग की जो लाइट है यहाँ पे जलना स्टार्ट हो गई है, इसका मतलब अब ये ठीक से चार्ज भी हो रहा है। और हमने स्टार्टिंग में क्या देखा था कि जब इसको हमने चार्ज लगाया था तो इसके अंदर नीले रंग की लाइट जल रही थी। तो इस सारी प्रॉब्लम इसकी जो थी वो हमारी सिर्फ वायर की थी, वायर की वजह से ये सारी प्रॉब्लम बन रही थी और जो कि मैंने आपको video के अंदर सब कुछ स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ें बता भी दी है। तो उम्मीद करता हूँ कि video आपको पसंद आई होगी और video पसंद आई हो फ्रेंड तो video को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।